हेलो सुडेंट्स हम लोग मिक्शर्स को सेपरेट करने के तरीके पढ़ रहे हैं और आज भी हमको उनी तरीकों को कंटीन्यू करना है कुछ different type के मिक्शर्स आज की क्लास में हम पढ़ेंगे और उनको कैसे separate किया जाता है वो जानेंगे ठीक है तो चलिए हम सबसे पहले तो यह जानते हैं कि आखिर हम आज कौन से type के मिक्शर्स को separate करेंगे तो चलिए जानते हैं हम इस बात को और सुनिएगा ध्यान से आज की क्लास में हम separate करेंगे miscible liquids को miscible liquids के जो mixers होते हैं उनको कैसे separate किया जाता है यह आज की क्लास में हम लोगों को जानना है तो miscible liquids का मतलब तो जाने पहले miscible liquids का मतलब है those two liquids which are soluble in each other अगर आपस में दो liquids properly soluble हो soluble in each other in that condition these two liquids are known as miscible liquids तो फिर liquids को क्या बोला जाता है miscible liquids और अगर soluble ना हो तो क्या बोला जाता है अगर soluble ना हो तो उन्हें बोला जाता है immiscible liquids Or immiscible liquids को कैसे separate करना है ये हम पहले ही कर چुके हैं by the use of a separating funnel Is it okay तो चलिए फिलाल हम miscible liquids को separate करेंगे और missible liquids को separate करने की हम आज दो techniques पढ़ेंगे तो जो सबसे पहली technique हम पढ़ने जा रहे है This technique is distillation जिस process को हम काम में लेंगे उस process का नाम है distillation technique तो चलिए distillation जानते हैं कैसे काम में लेना है और मैं आपको बता दूँ कि इस distillation method को काम में लेने के लिए जो दो liquid आपने लिए हैं जो भी liquid आपने लिए हैं उनमें एक difference होना बहुत ज़रूरी है किस चीज का difference होगा तो ही तो separate कर पाऊगे अगर सारे ही character match कर जाएं तो तो फिर separation possible ही नहीं होगा तो distillation वाली technique को काम में लेने के लिए कौन सी separating technique कौन सा difference आपको यहाँ पर use करना है उसे जानिये और हो जो difference है वो difference है boiling points का किसका difference है? boiling points का हम इस distillation technique से सिर्फ उन दो liquid को separate कर सकते हैं जिनके boiling point का difference minimum 30 Kelvin से लेकर के 50 Kelvin के बीच का जो difference है अगर वो difference हो तो इतना difference होना चाहिए उस condition में ही आप उसे distillation technique से separate कर सकते हैं otherwise आप से separate नहीं कर सकते हैं तो boiling point का minimum difference कितना होना चाहिए? minimum difference होना चाहिए 30 Kelvin और maximum कितना होना चाहिए? 50 Kelvin तो चलिए हम आगे जानेगे इस difference को हमें कैसे काम में लेना है? देखिए कर यहां से distillation technique को काम में लेने जाने हैं और कौन से liquid को separate करेंगे? देखिए हम यहां पर separate कर रहे हैं acetone और water के mixture को is it okay? acetone है एक हमारा liquid और दूसरा जो liquid है वो है water तो acetone और water acetone जानते तो हो न? acetone is a major constituent of nail polish remover is it okay? तो वही है acetone उसका chemical name जो होता है nail polish remover का this is acetone तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि acetone और water कैसे liquids है? miscible liquids है soluble in each other और क्या difference होना चाहिए दोनों के बीच में इनके boiling points का? minimum difference कितना होना चाहिए? 30 और maximum 50 Kelvin आगे देखिएगा acetone का boiling point तो चलो जाने पहले कि आखिर कितना होता है? acetone का boiling point होता है 329 Kelvin और water का boiling point तो आपको बहुत अच्छे से याद है 100 degrees Celsius और इसे Kelvin में convert कर सकते हो ना? बिल्कुल क्या करना पड़ेगा Kelvin में convert करने के लिए add क्या add करना पड़ता है? 273 मतलब water का boiling point कितना हो जाएगा? 373 Kelvin तो क्या हमारी condition satisfy हो रही है देख लीजिए क्या boiling point का difference 30 Kelvin हमको मिल रहा है? बिल्कुल मिल रहा है तो शुरू करें हमारी distillation की technique शुरू करते हैं देखिएगा ध्यान से क्या apparatus setup हमको यहाँ पर काम में लेना है? वो देखिएगा ध्यान से हमें सबसे पहले यह clamp लेना है इससे हम tightly attach करेंगे ताकि जो हमारा apparatus setup है वो इधर उधर डगमगाए और हमें क्या लेना है apparatus setup के लिए सबसे पहले देखिएगा यह हमने लिया है And what is this? This is a round bottom flask क्या बोला जाता है इसको? Round bottom flask इसको बोला जाता है यह clamp है इससे हमने इस round bottom flask को tightly pack कर दिया है ताकि यह हिले डुले ना अपनी जगे से Round bottom flask इससे क्यों बोला जा रहा है? यह मुझे नहीं लगता कि आपको बताने की जरूरत है आपको अपने आप ही समझ में आ गया होगा This is round bottom flask इस round bottom flask में हम हमारे missible liquids के mixture को fill करेंगे Missible liquids जो fill हाल हम यहां पर separate करने जा रहे है This is a mixture of acetone और acetone में क्या added है? एसी tone में added है water अब हमें इसको heat करना होगा heat करने के लिए हम यहां पर burner काम में लेंगे heat तो करना ही पड़ेगा क्योंकि आपको heat भी थोड़ा बहुत नहीं इतना heat करना है कि जो हमारा liquid है यहां पर वो boil होना शुरू हो जाए अब हम इनके boiling points को temperature को measure कर सकें इसके लिए हम यहां पर क्या लगा रहे हैं समझ गए न आप This is thermometer यह हमने thermometer लगाया है यहां पर इसका नाम हम लिख देते हैं यहां हमारा जो figure है वो पूरी तरीके से labeled होना चाहिए So this is our thermometer और thermometer के साथ साथ एक outlet भी हमको यहां पर लगाना है एके करके मैं सबका use आपको बताऊंगी पर फिलाल आप देखें कि यह एक outlet है और यह हमने से बिलकुल stop cock से tight pack कर दिया है ताकि बनी हुई vapors कहीं इधर उधर ना जाएं और यहां पर भी हमने कुछ लगाया है क्या लगाया है वो मैं अभी थोड़े देर में बताऊंगी आपको और यह जो लगाया है इसका एक नाम है नाम भी है और काम भी है तो नाम और काम दोनों बताते हैं चलिए आपको this is condenser condenser है यह condenser का मतलग जो condensation का काम करें और condensation का मतलग जो gas को liquid में convert करें इसी process को तो हम क्या बोला करते हैं condensation और since ये condensation का काम कर रहा है याद है ना condensation condensation is the process of conversion of gas into liquid is it okay तो ये condensation का काम कर रहा है इसलिए हम इसे condenser बोल रहे है और ये condensation का काम कर सके इसके लिए हम लगातार इसमें इस वाले inlet से cold water supply कर रहे है is it okay और कोई से भी चीज सिर्फ पानी ही नहीं चाहे वो gas हो, चाहे वो water हो चाहे वो कोई साभी liquid हो जैसे जैसे गरम होता है हर गरम चीज की tendency होती है उपर की तरफ move करने की start moving in the upward direction पढ़ा है न आप लोगों ने winds के formation में भी बिलकुल तो जैसे ये पानी गरम होगा it start moving in the upward direction and this is the outlet for hot water मतलब आप समझ गए न कि इस condenser में continuously supply बनी रहनी चाहिए किस चीज की cold water की supply ताकि ये ठंडा करता रहे ठंडा ही तो करना है किसको ठंडा करना है वैपर्स को किसमें convert करना है liquid में कौनसी वैपर्स that we'll see later फिलाल आप देखिए यहाँ पर ये जो outlet है यहाँ पर हमने इसमें से निकलने वाले material को collect करने के लिए ये एक beaker लगा दिया है क्या लगा दिया है beaker लगा दिया है तो यह है हमारा finally apparatus arrangement for the procedure of distillation तो मैं दुबारा आपको repeat करके सारी काम की बाते बताने जा रही हूं दुबारा ध्यान से सुनिएगा हम फिलाल miscible liquids को separate करने जा रहे हैं और miscible liquids का मतलब क्या है those liquids which are soluble in each other जो properly आपस में dissolve हो जाते हो ऐसे दो liquids को अगर हमको separate करना हो तो जिस separating technique को काम में लिया जाता है this is distillation और distillation की जो limit है वो मैंने आपको बता दी है कि उन दोनो liquids को जिनको हम separate करने जा रहे हैं उनके boiling point में difference होना चाहिए और minimum जो difference है वो कितना होना चाहिए 30 Kelvin वैसे तो यह maximum 50 Kelvin लिखा है पर अगर 50 Kelvin से जादा भी हो तो भी distillation technique को काम में लिया जा सकता है आगे देखिएगा तो हम फिलहाल जो missable liquids यहां separate करने जा रहे हैं first of them is acetone whose boiling point is here in front of you you have to learn this value and another liquid is water whose boiling point is 373 तो आप minus करके जरूर देखिएगा कि इनके boiling point का जो gap है वो 30 Kelvin से जादा हो रहा है या नहीं हो रहा है जादा होना जरूरी है और उसके लिए हमने यह paratus arrangement लिया यह clamp लिया इसमें यह round bottom flask fit कर दिया round bottom बोलने का कारण as the bottom is round we are going to heat it with the help of this burner and in this round bottom flask what has to be taken a mixture of two miscible liquids which has to be separated by the technique of distillation हमने temperature note down करने के लिए यह thermometer लगा रखा है इसकी बनी हुई vapors को बाहर जाने के लिए यह outlet लगा रखा है आप इसे भी label कर दें outlet है यह वैपर्स को बाहर लेके जाएगा इसकी बनी हुई vapors को थंडा करने के लिए वैपर्स आ रहे हैं यहां से यह vapor आते आते थंडी हो जाए liquid में convert हो जाए इसके लिए हमें condensation करना होगा और condensation के लिए इस वैपर को थंडा करना होगा थंडा करने के लिए हमने यह इसको बाहर एक condenser से cover कर रखा है जिसमें continuous supply हमको maintain करनी है किसकी cold water की लगातार cold water जाना चाहिए hot जैसे ही हो जाएगा वैसे हम बाहर निकाल लेंगे चाहिए cold water रहना चाहिए आगई बात समझ में तो यह हमारा apparatus arrangement है अब concept क्या है concept सुनिएगा हमने mixture ले लिया दो चीजों का ऐसी tone का और water का ऐसी tone का boiling point हमें याद है याद रखना पड़ेगा आपको हर liquid का boiling point तो नहीं but at least to give an example in the exams at least one example has to be learned with their boiling points तो आप यही वाला learn कर सकते है ऐसी tone का boiling point है 329 Kelvin और water का boiling point है 373 Kelvin तो जैसे ही आप इसे heat करेंगे temperature भढ़ना शुरू होगा और भढ़ते भढ़ते temperature पहले 329 पर पहुँचेगा या 373 पर यह तो बहुत ही simple सा question है definitely temperature पहले कहां पहुचेगा temperature पहले पहुचेगा 329 Kelvin पर तो जैसे ही temperature 329 Kelvin होगा इस mixture का इसमें से vapors बनना शुरू हो जाएंगी और vapors किसकी बनेंगी vapors सबसे पहले बनेंगी ऐसी टोन की किसकी vapors बनेंगी ऐसी टोन की क्या water की भी बन जाएंगी नहीं नहीं बलकुल भी नहीं water का boiling point 373 Kelvin है और अभी temperature इसका 373 Kelvin नहीं हुआ है अभी temperature कितना हुआ है अभी temperature 329 Kelvin हुआ है तो ये 329 Kelvin पर acetone की vapor बन रही है ये vapor इस outlet में से जा रही है इस condenser के अंदर condenser इस acetone की vapor को क्या करेगा cool करेगा condense करेगा liquid में convert करेगा liquefy करेगा और ये liquefied acetone यहाँ पर drop by drop इस beaker में आकर collect हो जाएगा तो first liquid हो गया separate बिलकुल separate क्या मिला हमें सबसे पहले container में acetone मिल गया जी याद है न acetone दोबारा याद दिला दूँ major component of nail polish remover is it okay तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं इस acetone को चलो भी तो acetone जैसे ही मिल जाए आपको आप इस beaker को यहाँ से हटा लीजिए अब आप यह सोच रहे होगे कि कैसे पता लगेगा कि acetone पूरा आ चुका है हमारे पास में देखो जब तक acetone की state convert होगी यह temperature increase नहीं होगा तो temperature अगर थर्मामीटर में बढ़ना शुरू हो जाए तो समझ जाना कि acetone पूरा मिल चुका है अब आप रखेंगे यहाँ पर दूसरा beaker अब आप यह सोच रहे होगे कि इस दूसरे beaker की क्या जरूरत है water तो यहाँ बचा हुआ है acetone तो अलग होई चुका है acetone अब इसमें नहीं बचा है अब इसमें क्या बचा है अब acetone तो हमने separate कर दिया अब इसमें बचा है water क्या बचा है इसके अंदर water बचा है तो हम क्यों separate कर रहे है अब क्यों हम heat कर रहे है देखो कई बार ऐसी टोन और वाटर के साथ में अगर मान लो कि कोई और impurities भी हैं तो वो भी separate हो जाएंगी इसलिए हम इसको थोड़ा और heat करते हैं तो अब हम इसको थोड़ा और heat कर रहे हैं जब इसको और heat करेंगे तो temperature increase होगा और increase होते होते कहां पहुँच जाएंगा at a temperature of 373 Kelvin और जैसे ही temperature 373 Kelvin पर पहुँचेगा कॉन बॉयल होना शुरू हो जाएगा water वाटर की क्या मिलना शुरू हो जाएंगी vapors तो अब ये water vapors यहां से जाएंगी ये condenser उन water vapors को cool करेगा and in this beaker the second component of miscible liquid will be collected this is water and if any impurities are there except this water and acetone that will remain here तो acetone पूरा गायब water पूरा गायब और अब इस container में last में क्या बची रह जाएंगी other dissolved impurities तो in this way by the method of distillation we separated these two components which two components acetone and water by the process of distillation but the condition remains same that is the difference between their boiling point should be at least 30 Kelvin अच्छा अब हमको ये जानना है आगे जानने से पहले आप इसको note down कर लें फिर मैं बताऊंगी कि और क्या जानना है ओके तो से note down करिएगा note down कर लिया होगा आपने figure बना लिया होगा नहीं बनाया है तो pause करके बनाएं और अब जो हमको जानना है वो हमको ये जानना है कि अगर miscible liquids हो आपस में soluble भी हो और boiling point का difference 30 Kelvin ना हो तो कैसे separate किया जाएं ये हमको जानना है समझ में आई ना बत question mark कहां पर है ये clear हो है ना आपको तो conditions are almost same हमारे पास में दुबारा से क्या है two miscible liquids miscible का मतलब ही क्या होता है soluble in each other okay for example मैं आपको एक mixture बताने जा रही हूँ जैसे हमारे पास में एक mixture है this is a mixture of chloroform and benzene we have a mixture of chloroform and benzene is it okay तो अगर chloroform और benzene का mixture हो तो कैसे separate किया जाएं क्या problem है इसको separate करने में ये हमको यहाँ पर जानना है तो chloroform और benzene का mixture है हमारे पास में chloroform और benzene के boiling points अगर देखे जाएं तो ये हैं इनके boiling points 334 Kelvin and 353 Kelvin is it okay तो देखिएगा अगर ये difference हो इनके boiling point में 334 और 353 Kelvin तो क्या 30 Kelvin का जो gap हमको चाहिए था वो मिल रहा है हमको gap नहीं ये gap हमको नहीं मिल रहा है तो फिर हम कौन सा distillation काम में लेंगे in that condition another type of distillation has to be used which is fractional distillation अगर boiling point का difference 30 Kelvin से कम हो तो हमें एक दूसरा distillation काम में लेना पड़ता है जिस distillation का नाम होता है fractional distillation तो क्या difference होता है distillation और fractional distillation में सब कुछ सेम होता है everything is almost same वही same clamp और साथ में क्या लगाया था हमने round bottom flask वहीं लगाना होगा सब कुछ ध्यान से सुनते जाएगा नीचे क्या लगाना पड़ेगा burner to provide heat बहुत ध्यान से देखना है ना ये हमने लगा दिया burner इसमें हम फिल करेंगे mixture किसका mixture है ये two miscible liquids ये लिखे हुए है example chloroform and benzene दुबारा लिख देती हूँ मैं chloroform और दूसरा mixture क्या है benzene boiling points are there in front of you क्या करें तो फिर fractional distillation में क्या करना पड़ेगा हमको fractional distillation में बस एक चीज special होती है कि fractional distillation में हमको एक अलग से column लगाना पड़ता है देखना ध्यान से ये column कुछ नहीं है जी बहीं ये glass column है सिर्फ glass की एक tube है क्या है ये glass tube ये जो glass tube है this glass tube is known as fractionating column क्या बोला जाता है इस glass tube को fractionating column इसे बोला जाता है ये जो fractionating column है इसमें भर दिये जाते है कुछ पत्थर के टुकड़े stone, pebbles glass pieces जो भी आप भरना जाए कुछ भी चलेगा हाँ ऐसा मत भर दीजिएगा जो वैपर से reaction करने लग जाए unreactive चीज आपको यहाँ पर फिल करने होती है और साथ में अब आप लगा दें यहाँ पर thermometer लगा दें जैसा आपने पहले लगाया था ओके और यहाँ पर लगा दें ये outlet outlet में थोड़ा बड़ा सा बना रही हूं ये outlet हमने बनाया ये outlet बना दिया हमने और इसको बिलकुल stopcock से जैसे पहले आपने fit करा था tightly fit करेंगे दो चीज़ें यहाँ पर added है chloroform and benzene chloroform का boiling point कम है तो पहले boil हो जाएगा benzene का boiling point ज़्यादा है बाद में boil होगा इसका use आप समच चुके हैं this is condenser to cool the vapors which are coming from the round bottom flask and finally that will be changed into the liquid and for this condensation a continuous supply has to be there that is of cold water and this is the outlet for hot water and now a container a beaker has to be kept to collect the liquid which is coming out from the condenser तो यह हो गया जी हमारे paratus arrangement difference क्या है distillation में हमने यह नहीं लगाया था fractionating column और यहां हमने यह fractionating column लगाया है current और use क्या है इस fractionating column का सुनिएगा हम इसे heat करना शुरू करेंगे temperature बढ़ेगा और जैसे ही temperature chloroform के boiling point के बराबर होगा 334 Kelvin वैसे ही chloroform की vapors बनना शुरू हो जाएंगी किसकी vapor बनेंगी पहले chloroform की पर problem यह है कि chloroform और benzene के boiling point में ज़्यादा difference नहीं है तो chloroform की vapors के साथ में कुछ vapors आपको benzene की भी मिल जाएंगी यही एक problem है और benzene की vapor भी मिलेंगी और chloroform की ज़्यादा vapors किसकी होंगी chloroform की कम vapors किसकी होंगी benzene की तो chloroform की vapor भी जा रही है उपर और benzene की vapor भी जा रही है ज्यादा वैपर किसकी है याद रखना क्लोरोफार्म की क्योंकि अभी बॉइलिंग पॉइंट क्लोरोफार्म के बॉइलिंग पॉइंट के बराबर है बेंजीन के बॉइलिंग पॉइंट के बराबर नहीं है तो बेंजीन की वैपर बन गई है क्योंकि इसका boiling point भी इसके past में है तो benzene की vapor बनी तो है पर कैसी है बहुत कम energetic दीरे दीरे उपर जा रही है तो chloroform तीजी से उपर जा रहा है और benzene दीमे दीमे तो benzene की vapor की speed तो वैसे ही कम है उपर से इतने सारे obstacles आपने और रखे हुए बीच में इतने सारे stone, pebbles, glass pieces and all and all इन सबसे टकराते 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 जो benzene की slow moving vapors थी वो condense हो जाएंगी यहीं पर और दुबारा नीचे आजाएंगी कौन नीचे आएगा वापिस से? वापिस से नीचे आएगा benzene benzene क्यों आया? chloroform क्यों नी आया वापिस नीचे? क्योंकि chloroform का boiling point पॉंट चुका है chloroform की vapors highly energetic हैं जोर से उपर जा रही है chloroform की vapors speed के साथ में उपर जा रही है benzene की vapors दीमे दीमे उपर जा रही थी less energy के साथ में आगई बात समझ में? तो chloroform की vapors इन सारे obstacle को cover करते हुए इस condenser में जाएगी, cool down हो जाएगी और liquid में convert हो करके इस beaker में collect कर लिया जाएगा कौन collect हो जाएगा? chloroform Is it okay? आगई बात समझ में? तो fractionating column का use क्या है? कि जो दूसरी vapors मिल रही है benzene की वो इन obstacles से टकरा टकरा कर दुबारा condense होकर इसी में गिर जाएगे ये use है fractionating column का which is used in the process of fractional distillation तो यूँ समझ में आ गया होगा आप लोगों को chloroform हमारा यहां आ चुका है benzene इस container में बाकी रह जाएगा और हम अगर चाहें तो थोड़ा और heat करके जैसा पहले किया था benzene को भी beaker में collect कर सकते है if we feel that some other impurities are also there is it okay तो हम अगर boiling point का difference 30 Kelvin से कम हो तो कौन सा method काम में लेते हैं fractional distillation और अगर 30 Kelvin से ज़्यादा हो तो हम कौन सा method काम में लेते हैं distillation is it okay तो video pause करके यह diagram आप जरूर बनाएंगे यह examples भी आप लिखेंगे और इसके बाद में जो separating techniques हमको पढ़नी है और भी पढ़नी है that we'll see in the next class okay so bye everyone